बढ़कर तीन से चार हो गई है रेलवे ट्राक के किनारे शब मिला है शब गिट्टी के अंदर से निकाला गया है शब लगभग आठ सो कर्मी काम में लगे हुए थे जब शब को वहाँ से निकाला गया है तो हम आपको बता दे कि अब तक जो मरने वालों की तादात तीन थी वो बढ़कर फशार हो गई है बताया जा रहा है कि एक शब रेल में ट्राक के किनारे गिट्टी में दबा हुआ मिला है उसी में से शब को बहाँ निकाला गया है लगभग 800 कर्मी इस वक्त काम में चुटे हुए है जिससे वहाँ पर जो बोगया डे रेल हुई है उसको ट्राक से हटाया जाए ट्राक को साफ किया जाए और यहाँ पर एक बार फिर से रेल का संचालन शुरू किया जाए इसी दौरान गिट्टी में दबा हुआ एक शब मिला है यानि आप जो मरने वालू की तादात है वो चार्प हो गई है तो यह च्छे तस्वीरे हम आपको दिखा रहे है गोंडा में किस तरह से कल रेल हाथसा हुआ बड़ा रेल हाथसा था काईट दिब्बे पट्री से उतर गए इसमें अब जो आकड़ा है कहूंगी कि अभी इस वक्त टीवी स्क्रीन पर तीन दिखाई दे रहा है लेकिन इसे चार कर दीजे क्योंकि चार की मौत हो गई है काई लोग घायल हो गई है रेस्क्यू ऑपरेशन इस वक्त चलाया जा रहा है अलाकि जितने लोग है सबको रेस्क्यू कर लिया गया है और जो आस्पताल में है उनको इलाज दिया जा रहा है मौकी पर अधिकारी पहुँच चुके हैं और जो बागी बच्चे लोग थे उनको ट्रेनों से उनके गंतव्य तक रवाना कर दिया गया है और कल गुण्डा में बड़ा ट्रेन हाथसा हो गया चंडीगड से डिबरुगड जा रही डिबरुगड एक्स्प्रिस के पांक टब्बे पठरी से उतर गए प्रेन हाथसे में चार लोगों की मौत हो गई जबकि 33 लोग इसमें खायल हुए हाथसे पस्यम यूगी ने ट्वीट कर दुख जताया है वहाथसे को लेकर रेलवे ने आर्थिक मदद का एलान किया है जानकवाने वाले लोगों के परिवार को 10-10 लाग की मदद रेलवे करेगा रेलवे के जाच के आदेश दे दिये हैं आप देख सकते हैं किस तरह से आज सुपह की यह तस्वीर है जो प्रेन की टब जो डिबे पल्टे थे उनको वहाँ ट्राक से तो हटा दिया गया है लेक किन बता जा रहा है कि कुछ देर और ट्राक बाधित रहेगी कोशिश यह की जा रही कि जल से जल ट्राक को दुरुस्त कर यहां पर रेलवे का संचालन शुरू करना दिया जाए मृतकों की परिजनों और घायलों के लिए आर्थिक मदद का एलान कर दिया है मृतकों की परिजनों को 10-10 लाग गंभीर घायलों को धाई-धाई लाग और अस अन्य घायलों को 50,000 रुपे की मदद देने की घूश राकी कई है जो casualties और जो घायल हुए है उनमें जो casualties है उनके लिए हमारा बढ़ा हुआ enhanced ex-ratia compensation दिया जाएगा casualties के लिए 10 लाग और जिनको serious injury जिसको हम grievous injury बोलते हैं उनको धाई-लाग और जो simple injuries है उनको 50,000 का मुआफसा दिया जाएगा उधर गोंडा railway हाथसे पर railway ने बड़ा दावा कर दिया है सुत्रो के हवाले से खबार है कि train की लोको पालट ने हाथसे से पहले धमाकी के आवाज सुनने का दावा किया दावा है कि railway को शक है कि ये कोई साधारन हाथसा नहीं वालकि कोई बड़ी साचश हो सकती है वहाई उत्तर प्रदेश के डीजीपी ने इस दावे को पूरी तरह से नकार दिया और कहा कि train हाथसे से पहले कोई धमाका नहीं हुआ और नहीं हाथसे के पीछे कोई टेरर एंगल ही है उदर हसम किसियम हिमंत विश्वा सर्मा हाथसे से जुड़ी बड़ी मांग की है और कहा है कि हाथसे से पहले जो धमाके के आवाज सुनाई दी उसकी जाच होनी चाहिए जो हुआ है उसका पहले ब्लास का आवाज भी सुना गिया था पक्का इंक्वारी होना साहिए लेकिन में असाम का सीयम का नाते में ये बोलना साता हूं कि अभी तक असाम का कोई लोग और रेल में थायल और इंजोड का लीस्ट में अभी तक नहीं है और गोंडा में ट्रेन हाथसे के बाद NDRF, SDRF से लेकर कई सतर की टीमी इस वक्त रिस्क्यू की काम में चुटी है इस दोरान ट्रेन में फसी यात्रियों को बाहर निकाला गया, उनके साथ ही खाने पीने का इंतिजाम भी किया गया, हर तरह की सुविधाओं का ख्याल रखा गया, जिसमें रेल्वे और स्थानिये दोनों लोग थे वहाई हाथसे वाली जखा से यात्रियों को मनकापूर स्टेशन लाया गया, जहां से स्पेशल ट्रेन के जरीए करीब 600 यात्रियों को गोरकपूर रवायना कर दिया गया है, और इसके बाद रेल्वे ने स्पेशल ट्रेन की विवस्ता की थी, अब गोरकपूर से इन यात् सातनों से उनके घरू तक पहुचा दिया जाएका